IPL 2025 से पहले तीन टीमों ने मचाया घमासान, सात को हुआ बड़ा नुकसान। जी हाँ, नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Sapna Danu. स्वागत है आपका हमारे चैनल sports Hour पर। मेरे साथ मौजूद हैं Abhishek Tyagi जी। दुनिया की सबसे महंगी लीग जो कि IPL है, उसे लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है और ये खबर ऐसी वैसी नहीं बल्कि ब्रैंड वैल्यू को लेकर है।
हम्म।
IPL जिसे कहा जाता है कि दुनिया की सबसे बड़ी लीग है, इसमें इतना पैसा कमाया जाता है, इसमें इसकी ब्रैंड वैल्यू इतनी होती है, लेकिन अब ब्रैंड वैल्यू को लेकर जो खबर सामने आ रही है वो खबर ये है कि ब्रैंड वैल्यू में जो है IPL के गिरावट आई है और ये गिरावट थोड़ी बहुत नहीं बल्कि बहुत ज्यादा है। अब क्या ये गिरावट आई है और कौन से टीम जो है किस नंबर पर है, आपको इस रिपोर्ट में बताएंगे।
देखिए बिल्कुल सपना, आ, बहुत बड़ी आ, गिरावट आई है, क्योंकि वैसे तो IPL जैसे कि आपने बताया कि ब्रांड वैल्यू के तौर पर दुनिया की Cricket की सबसे बड़ी लीग है, आ, लेकिन 2024 के IPL के बाद एक टीम को तो बहुत ज्यादा फायदा हो गया और एक टीम को बहुत ज्यादा गिरावट का सामना करना पड़ा।
जी बिल्कुल जानी जाती है।
वैसे तीन टीमों को लेकर जैसे आपने बोला कि तीन टीमों ने मचा दिया ब्रांड वैल्यू में घमासान, मतलब बंपर कमाई होगी, और सात टीमों को नुकसान हो गया।
जी जी
अब चलिए पूरी रिपोर्ट आप लोगों को दिखा देते हैं, आपको भी अंदाजा हो जाएगा कि आपकी टीम कौन से नंबर पर है, और कमेंट करके बताइएगा कि आपका इस ब्रांड वैल्यू की रिपोर्ट पर क्या कहना है।
हम्म
तो IPL ऑक्शन से पहले बड़ी जानकारी सामने आ रही है। दरअसल IPL की ब्रांड वैल्यू में गिरावट दर्ज की गई है। इससे पहले IPL की ब्रांड वैल्यू बानवे हजार पांच सौ थी, लेकिन अब ये ग्यारह दशमलव सात फीसदी गिरकर बयासी हजार सात सौ पर पहुंच गई है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो IPL को ब्रॉडकास्टिंग राइट्स से काफी फायदा हुआ, लेकिन इसके बावजूद ब्रांड वैल्यू में काफी कमी दर्ज की गई है। वहीं IPL की सबसे ज्यादा ब्रांड वैल्यू टीम के तौर पर Mumbai Indians को चुना गया है, क्योंकि जाहिर तौर पर आप समझ सकते हैं कि बड़े-बड़े खिलाड़ी हैं Mumbai Indians में। इस लीग की सबसे ज्यादा ब्रांड वाली टीम Mumbai Indians है। उसके बाद में बाकी टीमों के बारे में भी आप लोगों को देखा, पांच ट्रॉफी है, बिल्कुल सपना आपको पता है।
पांच पांच ट्रॉफी, बिल्कुल पांच ट्रॉफी मुंबई ने जीती है और साथ ही Mumbai Indians सबसे ज्यादा ब्रांड वैल्यू वाली टीम है। Mumbai Indians के बाद Chennai Super Kings brand value वाली टीम है और इसके बाद तीसरे नंबर पर आती है Kolkata Knight Riders, जिसने आखिरी IPL में जो है जीत दर्ज की थी, ट्रॉफी हासिल की थी।
आप बाकी टीमों की अगर बात करें सपना, तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु उसके बाद है, आ, उसके बाद में चौथे नंबर पर काबिज है। इसके बाद Delhi capital, gujarat titans, Sunrisers Hyderabad, Lucknow super giants, rajasthan royal और पंजाब। पंजाब सबसे नीचे है, मतलब दसवें पायदान पर। इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि पंजाब की हालत क्या होगी इस वक्त। राजस्थान के हालांकि मैं हैरान हूं, क्योंकि 2022 की अगर मैं बात करूं तो वहां पर फाइनल में पहुंची थी, कमाल का परफॉर्मेंस किया था, अच्छे खिलाड़ी भी हैं राजस्थान के पास, लेकिन उसके बाद बावजूद नौवें नंबर पर राजस्थान है। थोड़ा सा मुझे हैरानी हुई। हैदराबाद में पिछली बार, हाँ,
देखिए यहाँ पे गुजरात को लेकर भी अगर बात करें तो गुजरात जो पहले ही सीजन में आकर जो है चैंपियन बनी, उसके बाद फाइनल में पहुंची, वो दिल्ली कैपिटल्स के बाद है।
दूसरे में फाइनल में पहुंची थी,
दिल्ली कैपिटल्स के बाद जो है गुजरात का नाम वहां पे दर्ज है।
हम्म।
हालांकि मुझे लगता है कि थोड़ा सा पहले हो सकते थे।
थोड़ा सा पहले हो सकता था, बिल्कुल सही बात है आपकी।
हाँ।
rcb नीचे खिसकी है, पहले rcb तीसरे पायदान पर थी, लेकिन अब कोलकाता तीसरे पायदान पर पहुंच गई है सपना। तो क्योंकि ट्रॉफी जीती थी, जाहिर तौर पर इससे अंदाजा भी लग रहा है। कुछ अच्छे खिलाड़ी भी हैं वहां पर, श्रेयस अय्यर हैं, रिंकू सिंह हैं, रसेल हैं, जिनको लोग बड़ा पसंद भी करते हैं, देखना भी पसंद करते हैं। गंभीर भी वहां पर रहे थे। किंग खान की अपनी भी एक इमेज होती है केकेआर के साथ, तो जाहिर तौर पर उसका भी असर पड़ता है।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन
और देखिए ट्रॉफियों को लेकर भी अगर बात करें तो पांच पांच ट्रॉफी Mumbai Indians और चेन्नई सुपर किंग्स के पास है और उसके बाद जो लगातार तीसरी बार जो है Kolkata Knight Riders ने जीत दर्ज की थी, ट्रॉफी हासिल किया था तीसरा, मुझे लगा उसके आधार पर भी हो सकता है कि ये ब्रांड वैल्यू बनाई गई हो।
हाँ। हम्म हम्म अच्छा, यहां पर एक चीज देखिए, बड़ी हैरानी वाली बात है, गुजरात जी, जीत चुकी है, हैदराबाद भी ट्रॉफी जीत चुकी है, rcb ने एक भी ट्रॉफी नहीं जीती है, दिल्ली ने भी नहीं जीती है, वो इनसे ऊपर हैं।
हाँ। हम्म बिल्कुल। हम्म बिल्कुल, वो उनसे ऊपर है।
ये थोड़ा सा हैरानी वाली बात है क्योंकि rcb भी अभी कोई ट्रॉफी नहीं जीत पाई है, वो चौथे पायदान पर है। दिल्ली कैपिटल ने भी ट्रॉफी नहीं जीती है, वो भी ऊपर है, जबकि हैदराबाद ट्रॉफी एक तो जीत चुकी है कम से कम, राजस्थान भी पहली बार का विनर था, तो भाई साहब ये नीचे है, गुजरात भी विनर है, आ, लेकिन ये नीचे है और वो दोनों टीमें ऊपर। थोड़ी सी हैरानी वाली बात जरूर है, लेकिन गुजरात आ, आ, को जरूर सोचना पड़ेगा क्योंकि अगर हार्दिक वहां पर होते, सपना ये भी एक सवाल है, अगर हार्दिक वहां पर होते दो हजार चौबीस में तो क्या गुजरात की टीम नीचे होती या फिर चौथे पायदान पर होती?
हम्म हम्म ये तो सोचने सोचने वाली बात है।
हो सकता है। <laughs> ये बड़ा सवाल है। गुजरात वाले कमेंट करके जरूर बताना कि क्या आपकी टीम के साथ थोड़ी सी नाइंसाफी हुई है, कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि पहले पायदान पर चलिए मुंबई है, समझ में आता है, बड़ी टीम है, रोहित जैसे खिलाड़ी हैं, सूर्या जैसे खिलाड़ी हैं, हार्दिक जैसे खिलाड़ी हैं, पांच ट्रॉफी भी हैं, तो समझ में आती है बात, बड़ी टीम भी है।
हम्म पांच पांच ट्रॉफी है।
चेन्नई दूसरे पायदान पर, वो भी बात समझ में आती है, धोनी जैसी जैसा खिलाड़ी उसमें है, बाकी भी सब स्टार खिलाड़ी हैं, पांच ट्रॉफी वो भी जीत चुकी है। केकेआर भी चलिए तीन समझ में आता है तीसरे नंबर पर, क्योंकि ट्रॉफी भी जीती है, अच्छे खिलाड़ी भी हैं। लेकिन बाकी टीमों के साथ क्या हुआ? क्या आपको लगता है कि ये जो ग्राफ बना है क्या ये ठीक है? क्या ये जिस तरीके से rcb चौथे नंबर पर है, क्या rcb को चौथे नंबर पर होना चाहिए, गुजरात उसके नीचे है, क्या ये ठीक है? कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। इस ब्रांड वैल्यू पर आपका क्या कहना है ये भी बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि अपडेट लगातार मिलते रहेंगे। Thank you very much.